जय श्री राम मित्रों, मैं Seema Rohilla, मेरे channel MaaKiRasoi पर आपका स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं बहुत ही सुगंधित घी से बनी हुई बत्तियां जो आप 12 महीने बिना फ्रिज के बाहर रख सकते हैं। बहुत ही सुगंधित हैं और घर की ऊर्जा को बढ़ाने वाली हैं। तो यहाँ पर ये बत्तियाँ हैं, इसकी वीडियो मैंने पहले ही डाली हुई है छः तरह की। यहाँ पर हमने कपूर, लोभान, शुद्ध देसी घी और साथ ही मोमबत्ती का इस्तेमाल किया है। ये बत्ती आप बिना फ्रिज के बारह महीने बाहर रख सकते हैं किसी भी एयरटाइट कंटेनर में। मार्केट में जो मिलती हैं उसमें देखिए शुद्ध देसी घी का इस्तेमाल नहीं होता, तो आप घर में ही कम दाम में और एक अच्छी चीज़ बना के तैयार कर सकते हैं। त्योहारों में मिठाइयाँ तो बहुत बनाते होंगे, अब इस बार ये वाली बत्ती ज़रूर ट्राई कीजिए, एकदम नई है, बहुत ही अच्छी है। तो यहाँ पर हमने मोम की बत्ती जो है उनको पिघला लिया सिम फ्लेम पर। आप चाहें तो कच्चे मोम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बत्ती में जो धागा रहता है उसको हम इस चिमटी की मदद से अलग कर देते हैं। मोम गर्म है, ध्यान रखते हुए काम करें। कपूर को हमने पीस लिया, साथ ही हमने लोभान को भी पीस लिया है। अब यहाँ पर देखिए मोम मैंने बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया क्योंकि ये हाथ पे चिपक जाता है, थोड़ा सा ध्यान से करना है आपको भी। अब हमने दोनों ही चीज़ें देखिए समान मात्रा में ली हैं। देखिए 3 चम्मच घी लिया था और करीब 3 चम्मच के आसपास हमारा मोम है। अब हम दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मार्केट वाले शुद्ध घी का इस्तेमाल नहीं करते, तो आप जो अपने हाथ से बनाएंगे उस चीज़ पर आप विश्वास कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोनों चीज़ों को हमने गर्म करके मिक्स कर लिया। 1 चम्मच लोबान डाला। अब हम इसमें पिसा हुआ कपूर डाल रहे हैं। करीब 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 1.5 चम्मच मैं इसमें कपूर डाल रही हूँ। आप इसकी क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा सकते हैं, पर जब कपूर है उसकी सुगंध उड़ने लगती है, सभी जानते हैं। इसीलिए आप इन बत्तियों को बनाने के बाद एयर टाइट कंटेनर में ज़रूर रख लीजिए। और ये बत्ती बाहर बिना किसी फ्रिज के इसी तरीके से आप जब तक चाहें तब तक टिकी रहेगी। बत्ती हमने मोटी बनाई है, तो आप इसकी वीडियो जो है ज़रूर देख लीजिएगा, आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। आ, कई तरह की बत्तियां मैंने बनानी बताई हैं, लिंक मैं शेयर कर लूँगी। आप अच्छे तरीके से इसको पोर कर लीजिए। जो बत्ती है एक तो आप उसे सीधा खड़ा रखें, दूसरी चीज़ ध्यान देने वाली जो लौ है इसको आप ज़रूर भिगाएं। अगर ये नहीं भीगेगी तो आपकी बत्ती अच्छे तरीके से नहीं जल पाएगी, तो आप शिकायत करेंगे कैसी बत्ती बनानी बताई। तो आप ज़रूर इन बातों का ध्यान रखें, बत्ती सीधी रखें और साथ लौ को ज़रूर भिगाएं। और देख लीजिए, इसे टैप कर लीजिए। तो ये सिलिकॉन का मोल्ड मैंने इसमें इस्तेमाल किया है। अब आप चाहें तो आइसक्रीम की ट्रे या किसी ढक्कन, किसी भी चीज़ का जो आप आकृति देना चाहते हैं उसका इस्तेमाल कर लीजिए। मौसम ठंडा है तो देखिए बाहर ही हमारी ये बत्तियां तैयार हो गई। आपको जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। 5 से 10 मिनट रखिए, बढ़िया से मोमबत्ती जल्दी से सेट हो जाएंगी।
तो यहाँ पर फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और देखिए इतना सुंदर आकर्षक डिज़ाइन बनकर आया है। तो ये देखिए हमारी कम समय कम लागत में बनने वाली सुगंधित घर को पॉजिटिव एनर्जी देने वाली बत्तियाँ हो गई बनके तैयार। तो मिठाइयाँ मिठाइयाँ छोड़िए, तैयारी करते हैं कुछ अच्छी सी सुगंधित बत्ती की। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए, बिल्कुल भी कंजूसी ना कीजिए, ताकि इस चीज़ का सब लोग लाभ उठा सके। और घर को बनाइए ऊर्जावान सुगंधित। धूप बत्ती अगरबत्ती को करो बाय बाय, और आप अपने हाथ से बनाएं बहुत ही सुगंधित ये बत्तियाँ। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर बिल्कुल भी यूज़फुल लगी तो कमेंट ज़रूर करिएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए ताकि आपको जो मेरी अच्छी अच्छी वीडियोस आने वाली हैं उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो बहुत ही शुभकामनाओं के साथ इस पर्व के लिए धन्यवाद।